अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप सबके साथ में शेयर करने वाली हूँ Ramzan Special इफ्तार की रेसिपी, जिसमें आज हम बनाएंगे bread roll. बहुत ही क्रिस्पी बनती है, जिसे एक बार आप भी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए सीख लेते हैं कैसे बनती है। तो सबसे पहले एक पैन में हम ऑयल डालेंगे, लगभग टू टेबल स्पून के करीब। ऑयल जब गर्म हो जाएगी तो इसमें हम जीरा ऐड कर देंगे, आधा चम्मच। जीरा चटकते ही इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और साथ में हम ऐड कर देंगे इसमें भुना हुआ जीरा का पाउडर और हल्दी का पाउडर और ये तीखी वाली लाल मिर्च ऐड करेंगे। तीखा अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा जितना आपको पसंद होगा। और मसालों को हम थोड़ी देर के लिए ऑयल में ही भून लेंगे, गैस का फ्लेम लो में रख के। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक छोटे चम्मच, और अदरक लहसुन को भी हम अच्छे से भून लेंगे, इसका कच्चा स्मेल निकलने तक इसे अच्छे से भून लेंगे। तो देख सकते हैं मसाले अच्छे से दानेदार हो गए हैं और मसाले का कलर भी आप देख सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम ऐड कर देंगे उबले हुए आलू। तो मैंने यहाँ पे तीन बड़े साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं, जिसे मैंने मैश करके लिया हुआ है, उबाल करके और इसे छिलकर मैं अच्छे से मैश कर ले और इस तरह से डाल करके हम मसालों में अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो के बीच में रखेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आलू के छोटे छोटे टुकड़े दिख रहे हैं उसे अच्छे से हम मैश करेंगे स्पैचुला से। और अब यहाँ पे हम ऐड कर देंगे चाट मसाला आधा चम्मच और साथ ही साथ में टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और अच्छे से इन सबको हमें मिक्स करना है। इस तरह से प्रेस करते हुए आलू के जो छोटे टुकड़े दिख रहे हैं वो बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। इस तरह से हमें प्रेस करते हुए अच्छे से मिक्स कर लेना सभी मसालों को। अब यहाँ पे हम ऐड कर देंगे हरा धनिया चॉप किया हुआ। तो बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और वापस इसे मिक्स कर देंगे। और ये हमारी बहुत ही टेस्टी स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है, बहुत झटपट बनकर तैयार हो जाती है। इसे बनाने में बहुत कम समय लगता है। तो चलिए यह स्टफिंग रेडी हो गई, इसे हम निकाल लेते हैं। तो इसे मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। तो इसे रखते हैं साइड पे और अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। मैंने यहाँ पे कुछ ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। इसके सभी किनारों को हमें इस तरह से चाकू की मदद से काट करके निकाल लेना है। इसी तरह से सभी ब्रेड को हमें काट करके निकाल लेना है और ये किनारे को फेंकेंगे नहीं, इससे हम ब्रेड क्रम्स बनाएंगे। इधर मैंने एक पानी ले लिया है प्लेट में और इसमें हम ब्रेड को डुबा करके अच्छे से इसका पानी जो है निचोड़ देंगे। आप देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ। पानी को अच्छे से निचोड़ कर निकालना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद यहाँ पे आलू के स्टफिंग को रखेंगे और अच्छे से हम ये स्टफिंग को कवर कर देंगे ब्रेड से, ये देख सकते हैं, और एक सिलेंडर का शेप दे देंगे। इस तरह से बनाकर तैयार करेंगे। इसी तरह से हमें सभी को बना करके तैयार कर लेना है। बहुत बनाना आसान है, सिर्फ इस तरह से पानी में डुबा करके अच्छे से इसका पानी जो है निचोड़ करके निकाल लें और फिर स्टफिंग को रख के अच्छे से इसे एक सिलेंडर का शेप दे दें। और ये देखिए हमारी bread roll बनकर तैयार हो गई है। इसी तरह से हम सभी bread roll को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इधर मैंने सभी bread roll को बना करके तैयार कर लिया है। तो चलिए अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। ये फ्राई करने के लिए रेडी है। तो फ्राई करने के लिए इधर मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल अच्छे से गर्म है और एक एक bread roll को हम ऑयल में डालेंगे उंगलियों को बचाते हुए इस तरह से। एक बार में जितना आराम से फ्राई हो सकेगा उतना हम डालेंगे और एक तरफ अच्छे से सिक जाएगी, उसके बाद हम इसे पलटेंगे। उसके बाद देखिए थोड़ी देर के बाद इस तरह से हमें स्पैचुला की मदद से इसे एक ऊपर तेल डालना है और हल्का हल्का सा इसे हिलाते हुए पलट देना है। तो आप देख सकते हैं एक तरफ हल्के से लाइट से कलर आ गई है और इसी तरह से हमें सभी bread roll को अलट पलट करके गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। फ्राई करते वक्त आप एक बात का ध्यान रखिए कि इसे आप हाई टू मीडियम के बीच में ही फ्राई करें। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर में बहुत अच्छे से गोल्डन कलर आ गया है इसका, बहुत अच्छे से फ्राई हो गई है। तो इसे अब हम निकाल लेते हैं, इससे ज़्यादा हम इसे फ्राई नहीं करेंगे। तो इसका एक्स्ट्रा ऑयल जो है उसे निकलने देंगे, उसके बाद हम इसे प्लेट आउट कर लेंगे। और इसे आप अपने मनपसंद चटनी केचप के साथ में सर्व करें। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है, कुरकुरे बनती है। तो मैं आपको यहाँ पे एक चेक करा के दिखा देती हूँ। सुनिए आवाज़ आप, कितना ज़्यादा क्रिस्पी है। तो एक बार इसे आप बनाकर ज़रूर ट्राई करें इफ्तार में, बहुत ही अच्छी बनती है, आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगी। आई होप कि रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।